बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, welcome back to my channel. आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ एक बहुत ही छोटी सी वीडियो जो कि हमने ये Head band बनाया है। ये बहुत ही ज़्यादा देखिए खूबसूरत दिखाई दे रहा है और किसी भी आप टी शर्ट या फिर लेगिंग से इसको बना सकते हैं। इस तरह का Head band बना के आप खुद भी यूज़ कर सकते हैं, छोटे बच्चों के लिए भी आप बना सकते हैं। तो चलिए हम वीडियो को शुरू करते हैं। बहुत ही आसान तरीके से मैं आपको सिखाने वाली हूँ। तो यहाँ पे देखिए मैंने जर्सी का कपड़ा लिया है, ये स्ट्रेचेबल है। मैं आपको दिखाती हूँ, ये इस तरह से देखिए स्ट्रेच हो रहा है। और मैंने जो है एक ओल्ड लेगिंग से इसे बनाया है। मैंने साइड वाला हिस्सा देखिए इस तरह से कट करके निकाल दिया है और ये लेस हमें यहाँ पे यूज़ करना है। तो मैं आपको बताती हूँ कि किस तरह से हम इसकी कटिंग करेंगे। तो पहले हम कपड़े को देखिए इस तरह से रख देंगे लंबाई में। तो पहले हम इसकी लेंथ ले लेंगे। तो लेंथ लेने के लिए आपको यहाँ पे इस तरह आपका सर मेजर करना होगा, यानी जो भी आपके सर की गोलाई है उसमें हमें ज़ीरो पॉइंट फाइव इंच ऐड करना है Silai के लिए। बस इतना ही आपको लेना है। उसके बाद में हम जितनी भी आपकी गोलाई है कंप्लीट उतना हम कपड़ा ले लेंगे। तो यहाँ से यहाँ तक मेरा ट्वेंटी टू पॉइंट फाइव है और यहाँ पे मैंने चौड़ाई देखिए सिक्स पॉइंट फाइव इंच लिया है। ये आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। तो कपड़े को हम बराबर इसी तरह से रख के निशान लगा लेंगे। इसे भी यहाँ से हम थोड़ा सीधा कर लेंगे क्योंकि यहाँ से कपड़ा थोड़ा सा क्रॉस हो रहा है। उसके बाद में हम इसकी कटिंग कर लेंगे। तो ये Head band जो है बहुत ही ज़्यादा आसान है और जब चाहे आप घर पे किसी भी कलर का बना सकते हैं। तो एक हिस्सा देखिए मैंने यहाँ पे कट करके निकाल दिया है, यहाँ से भी इसे सीधा कर लेंगे। तो एक हिस्सा हमारा कटिंग हो चुका है। अब हम बो बनाएंगे। तो बो बनाने के लिए हमें दोबारा से अलग कपड़ा लेना होगा। तो इस कपड़े की जो लंबाई रहेगी वो इलेवन इंच रहेगी और चौड़ाई हम सिक्स पॉइंट फाइव इंच ही रखेंगे। तो इस तरह से हम सिक्स पॉइंट फाइव इंच पे निशान लगा देंगे और लंबाई इलेवन इंच मैंने लिया है। वो अगर आपको छोटा बनाना है तो लेंथ आप कम कर सकते हैं अपने हिसाब से। तो यहाँ पे मैंने निशान लगा दिया है। अब इस निशान पर ही हम कटिंग कर लेंगे कपड़े की। वीडियो को आप ज़रूर लाइक कर दीजिएगा। आपको मेरे चैनल पे हर तरह का Hijab और Hijab इनर कैप मिलेगा, लेकिन आजकल मैं कुछ अलग भी ट्राई करने की कोशिश कर रही हूँ। अगर आपको वीडियो पसंद है तो प्लीज़ इसे लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल पे पहली बार आए तो मेरे चैनल को आप ज़रूर Subscribe करिए। तो देखिए वो वाला हिस्सा भी हमने कट करके रख दिया है और हमारे यहाँ पे लेस भी बिल्कुल रेडी। चलिए हम बनाना स्टार्ट करते हैं। पहले हमने जो बड़ा वाला हिस्सा कट किया था उसको हम इस तरह से रखेंगे, यानी हमें इसे फोल्ड करना है हाफ में। हाफ में फोल्ड करने के बाद में हम यहाँ से साइड से Silai लगाएंगे, लेकिन उससे पहले हम यहाँ पे पिन लगा लेते हैं क्योंकि ये स्ट्रेचेबल कपड़ा है तो Silai करते वक्त ये आगे पीछे हो सकता है। उसके बाद में बिल्कुल किनारे पर से हम Silai लगाएंगे। तो ये जर्सी का कपड़ा है और इस मशीन पे जो है मेरी चौदह नंबर की सुई लगी हुई थी, तो बड़ा बड़ा टाका आ रहा था, तो मैंने सुई को चेंज किया और मैंने यहाँ पे ग्यारह नंबर की सुई लगाई है, जिसकी वजह से माशाल्लाह काफ़ी अच्छी Silai इसके ऊपर आ रही है। तो यहाँ पे देखिए मैंने इसे Silai लगा दी है। अब इसे इस तरह से हम टर्न कर लेंगे तो ये हाथों से आराम से टर्न हो जा रहा है।
तो हमने देखिए यहाँ पे इसे टर्न कर लिया है। उसके बाद में हमें जो है इन दोनों सिरों को आपस में मिला देना है, यानी हम इसे दोबारा से हाफ़ करेंगे और बिल्कुल किनारी पर से हमें यहाँ पे इसे जॉइंट करते हुए Silai लगाना है। देखिए इस तरह से इसे मैं यहाँ पिन लगा देती हूँ ताकि दोबारा से ये हिले नहीं। और फिर हम यहाँ बिल्कुल किनारी पर से Silai लगाएंगे। तो यहाँ पे हम डबल Silai लगा रहे हैं। उसके बाद जो भी इसके अंदर एक्स्ट्रा कपड़ा रहेगा वो हम कटिंग करके निकाल लेंगे। तो ये साइड से देखिए थोड़ा सा ज़्यादा लग रहा है मुझे, तो ये कट करके हम इसे बराबर कर लेते हैं। अब ये वाला जो हिस्सा है जो हमने Silai किया है इसे हमें फोल्ड करना होगा, यानी इस तरह से देखिए हम इसे फोल्ड करेंगे और हाथों से ही हमें इसे Silai लगाना है। तो सुई धागा लेके हम इस तरह से इसे आपस में जॉइंट करते जाएंगे और इसे हम इस तरह से सिल देंगे। बहुत ही आसान तरीका मैं आपको सिखा रही हूँ, बहुत जल्दी इस तरह का Head band आप बना सकते हैं। तो यहाँ पे अगर आप चाहें तो इस तरह भी डायरेक्ट बना के इसमें मोती लगा के भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन हम इसके ऊपर बो टाई करने वाले हैं। तो चलिए अब हम बो बनाते हैं। तो बो के लिए मैंने जो अलग से कपड़ा कट करके रखा था, यहाँ पे हमें साइड में लेस यूज़ करना है। तो ये लेस देखिए मैंने ली है, लेस को हमें इस तरह से रखना होगा। तो पहले हम दोनों साइड की जो लेस है इस तरह से बराबर करके कट कर लेंगे, यानी लेस को हमें दो हिस्से में इस तरह से कट कर लेना है। और फिर लगाने के लिए हम इसे देखिए इस तरह से रखेंगे, उल्टी तरफ ऊपर रहना चाहिए और यहाँ साइड में हम Silai लगा देंगे। तो बिल्कुल किनारे से हम Silai लगाएंगे और साइड में हम थोड़ा सा कपड़ा छोड़ देंगे। तो एक तरफ ही देखिए Silai हो चुकी है। सेम इसी तरह हम दूसरी तरफ की भी Silai लगाएंगे। अगर आप कुछ नया सीखना चाहते हैं तो प्लीज़ मुझे आप Instagram पे फॉलो कीजिए और साथ में मुझे अपनी आ, उस चीज़ का फ़ोटो भी भेजिए ताकि मैं आपको सिखा सकूं। तो यहाँ पे देखिए मैंने लेस को अटैच कर दिया है। अब हमें इसे जो है फ़ोल्ड करना है, यानी इस तरह से हम इसे हाफ करेंगे, बराबर इसे पहले कर देंगे। उसके बाद में हमें साइड से Silai लगानी है। तो हम यहाँ पे बिल्कुल साइड साइड से Silai लगाएंगे और फिर आगे हम 1.5 इंच छोड़ देंगे, जहाँ से हमें दोबारा से इसे पलटना है। तो थोड़ा सा मैंने यहाँ पे गैप छोड़ दिया है। उसके बाद में हम आगे की Silai लगा लेंगे। तो यहाँ पे मैंने देखिए साइड में Silai लगाई है। अब इन दोनों तरफ भी हमें इसी तरह से Silai लगा के इसे बंद कर देना है। तो यहाँ पर भी देखिए मैंने Silai लगा दी है। अब इस बो को हमें पलट लेना है, यानी जो हमने थोड़ा सा हिस्सा इसका खुला रहने दिया था जहाँ से हमने Silai नहीं लगाई थी, उस हिस्से को हम इस तरह से करके इसे पलट लेंगे। तो यहाँ से भी देखिए हम इसे आराम से पलट लेंगे। तो बो को मैंने इस तरह से पलट लिया है। अब जो खुला वाला हिस्सा इसके अंदर रह गया है उसे हमें जो है सुई धागे से सिलना होगा, यानी ये जो हिस्सा आप देख रहे हैं इसे हम इस तरह से बंद कर देंगे।
तो बो हमारा देखिए अब रेडी हो चुका है। तो अब हमें क्या करना है, हम इस तरह से बो को टाई करेंगे, यानी एक बार हम इसे घुमाते हुए इस तरह खींच लेंगे और इसे सीधा कर लेते हैं। तो यहाँ पे हमारा बहुत ही खूबसूरत और बहुत ही आसानी से बनने वाला बो लगने के बाद में हेडबैंड बिल्कुल तैयार है। तो आप इस तरह से हर कलर का अपने घर में बना के रख सकते हैं। और ये देखिए लगाने के बाद में बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत लग रहा है। इसे आप और भी ज़्यादा अच्छा बनाना चाहते हैं तो आप इसके अंदर छोटी-छोटी मोती भी लगा सकते हैं, डायमंड भी लगा सकते हैं। अगर आपको आज की वीडियो पसंद आई हो तो ज़रूर आप लाइक करें, शेयर करें और चैनल पर पहली बार आए तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं अगली वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।